तक्षा दस्वी के MP Board के सभी विद्यारतियों की होने वाले बल्ले वादा आपसे किया है कि आपकी बार 90 पाल लेके चलेंगे तो इसी सरंकला में 13 भरवरी के बच्चों के लिए यहाँ पर देख लिए कि मौस्ट इंपोर्डेंट पेपर आपन लेकर आए हैं सेट भी मैस का ह चलिए तो सिरू करते हैं बढ़िया से ना चलिए यहाँ पर देखिए किसी पुर्णांग के क्यों के लिए परती एक विसम पुर्णांग के का जो रूप होगा तो विसम पुर्णांग के का जो रूप होगा ना वो किसा होगा तो यहाँ पर देख सकते हैं आप विसम का मत पदलब ही क्या होता है घाथ 2 ठीक है कितनी घाथ 2 ठीक है तो यहां पर 2 घाथ आएगा कि अ1 भाइ एक टू इस इक्वॉल एब 1 by B2 बट इस नौट इक्वाल टू सी वन भाइ सी तो समीकरन निकाहे a1 x b1 y plus c1 equal 0 तता b2 x b2 y plus c2 equal 0 का हल होगा देखे जब एसी इस्तिती रहती है ना तो उसका कोई भी हल नहीं होता है ठीक है और यदि ac condition आएगी a1 y a2 is not equal to b1 y b2 तो इसका a का दित्य हल होता है यह होता है एक दित्य और अनन्ता अनेखल की condition यह होती है a1 by is equal b1 by b2 is equal c1 by c2 सब्जमाई गया वाद तो यह आपका इस तरह से condition रहेगी ठीकिए यह किसके लिए अनन्ता अनेखल के लिए पर अपनी condition किसके लिए यहाँ पर यह कोई भी हल नहीं है बिंडू a0,6 और 0,2 के बीच की दूरी तो इसके बीच की दूरी क्या होगी आपकी 8 होगी ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं और यदि एक बिंडू p से o के अंदरवाले किसी वरत पर p a p b इस पर से रिखाए हैं तो यहाँ पर जो कौन है वो कितने दिखाए होगा वो का पचास दिखाए का यह जो फॉर्मूला है यह आपका माध्यक का फॉर्मूला ठीक हैं चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला देखते हैं इंग्लिस युडियम वाले बच्चों के लिए तो यह बढ़िया से यहां से स्किन सोट लेंगे चलिए होगे अतना अब एर इक्तिस्तान यदि पी एक्स यदि पी एक्स एक द्विघात बहुपद है यदि पी एक्स क्या है एक द्विघात बहुपद है तो p x equal 0 को क्या कहेंगे वर्ग समीकरन क्या कहेंगे जब किसी अनुकरम के पदों को किसी नियम के द्वारा लिखा जाता है तो इसे क्या कहते हैं स्रेंडी कहते हैं ठीक है सभी वरत केसे होते हैं सभी वरत होते हैं समरू नीचे खड़े रेकर उपर की और देखने के लिए द्रस्टी रेका को 36 रेका से जितना उपर की और गुमाना पड़ता है वहां कोन उन्नयन कोन क्यलाता है क्यलाता है वो उन्नयन कोन ठीटा कोन वाले त्रिजिकन का जो छेतरपल का फॉर्मूला होता है वो क्या होता है ठीक है यहां पर आपका देख लिजेगा कोन ठीटा वाला है तो यह वजाएगा आपका त्रिजिकन का फॉर्मूला यहां अगे बढ़ते हैं और अगला देखते हैं यहां से हमारे इंग्लिज्ट विडियों शुल मेरे कि यहां डिखसकते हैं अब विविटकार सुन्नी हो तो मूल के से होते हैं मूल होते हैं वास्तिविक और समान मूल समान होते हैं वास्तिविक होते हैं समरूप तिर्भूज समरूप तिर्भूज समभावू तिर्भूज हो जाएगा X,0 बिंदू की भूज X,0 बिंदू की भूज X है क्योंकि भूज आगे वालक केते हैं एदिश्क ही कोटी पुछता तो 0 लिखते हैं साइन तीज डिगरी साइन तीज का मान जागा कोष साथ डिगरी सेख ठीटा सेख ठीटा का जागा 1 वाइक कोष ठीटा और 1 प्लस 10 स्कॉर ठीटा जागा से एक स्क्वायर ठीटा ठीक है यहां से देख लिए यहां से देख लिए आगे बढ़ते हैं और अगला देखते हैं यहां से अच्छे समझेंगे ना हमारे इंग्लिस उनिम वाले बच्चों के लिए है यह यह देख लिए भर दिया है पेले से आगे बढ़ते हैं समीकरन x-square plus bx plus c equal 0 में b square minus 4ac को क्या केते हैं तो इसे केते हैं पन विविक्त कर यह केते हैं विविक्त यहां पर यह समांतर स्रेनी है या नहीं है यहां पर इसका सारवंतर क्या समान नहीं रहेगा सोल्व करोगे तो इसलिए समांतर स्रेनी नहीं है कि वहां रहेखा क्या केलाएगी जो हमारी आउंख से भूमी के सीधे समांतर जाती है तो जो भूमी के समांतर सीधे जाती है नँसका है उसके आपन छेटी कि एक वारत की कितनी समानतर इस मुद्वसृ सरे खीक जा सकती है तो एक वरत के शमानतर रयना दो यह तो फिर इस टाइप सखीक दो यह इस टाइप कितनी खीक जा सकती है के वल दो और यहां परिसक्स्य स्क्वार आ जाएगा पुर अन्त में आ जाएगा एक आसंभव गटना की प्राइक्ता केसे होती है सुन्हीं होती है संभव की एक होगे इतना जोले यहां से आप देख सकते हैं यह अड़िया से कंपलीट करना है न आप तो जितना में बता रहा हूं उतना आप complete करो बाकिसम मेरी जवाबदारी है ठीक है यहां सब्सक्राइब पूर्रे सक्या होती है तो भाई साथ प्राकत संक्या अंदर गुज जाएगी पूरी पूरी पूर्ण में तो यह बिल्कुल सत्य आपती बात समांतर स्रेनी में के पद सदे बढ़ते क्रम में नहीं घरते क्रम में भी हो सकते हैं जरूरी नहीं है नो साथ पाच तीन दो इसे भी आ सकते हैं तो यह बात आपकी आ सत्य रहेगी संकौन तिर बुज में करन सबसे बड़ी बूजा है संकौन तिर बुज में करन जो सबसे बड़ी बूजा है तो बिल्कुल चार कॉमा जीरो और जीरो कॉमा तीन के बीच की दूरी पांच इकाई है ये आपका असत्य रहेगा संकु का आईतन बायार स्क्वार रेच होता है ये बिल्कुल सत्य है किसी गटना की प्राइक्ता रिनात्मक भी हो सकती है कि यहां से अध्यान से देखने है जिए अधिनात्मक कभी नहीं होती धनात्मक कुरती है और कुछ से तक बार छे से आप ध्याद से देखो 5005 यह सारे सवालों का सोलिशन में अगले वीडियो मैं आपको प्रोवाइट कराऊंगा तेले अपन है ना इनको अच्छी से पेपर को बता देता हूं मैं फिर इनका अपन सोलिशन देखेंगे दो से तीन दिन के बाद में 5005 को अबाज्य गुननफलो के गुननफल के रूप में व्यक्त कीजिए अबाज्य गुननखन वीडि द्वराद चानमे और 404 का स्चिय प्याद करना है फिर इसका आपको एलस्चिय प्याद करना है शिद्धि कीजिए कि साथ करनी पांच एक आपरी में संक्या है जाज कीजिए कि क्या किसी प्राकट संक्या एन के लिए 6 से एन अंकज सुन्य पर समाप्त हो सकती है द्विगात विंजक 4X स्क्वाइर प्लस 5 अंडरूट 2X माइनस 3 के सुन्य ग्याद कीजिए और सुन्य को तो ता गुनांकों के भी संबंद ग्याद कीजिएगा एक द्विगात बहुपद ग्याद करना है आपको जिसके सुन्यकों का योग और गुणनफल क्रमसा इस्तरा का रहेगा आपका ठीक है यह कुश्य नमर नाइन है आपका यह आपका टेन रहेगा हो गया जहां से देख लिए कुश्य नमर यह आपका 11 यह टूएल है यह थार्टीन कुश्य नमर फोर्टीन कुश्य नमर फोर्टीन यह आपका फिप्टीन यदि पी की प्राइक्टा है जीरो दसमलो जीरो पाँच और पी नहीं की प्राइक्टा क्या होगे यह कुश्य नमर आपको पंदरा सुला हो गया है हो गया यह यहां से देख लिएगा यह कुश्य नमर ठारा यह कुश्य डबर उनेश यह कुश्य नमर बीस यह आपका कुश्य नमर इक्टीस हो गया यहां से आप देख सकते हैं यह कुश्य नमर बाविस रहेगा आपका जाप हुआ यह यह हुआ